हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel Puzzlemania With Ankur में। जैसा कि साल 2021 की बात कर लें तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट, सबसे बड़ा एग्ज़ाम और सबसे ज़्यादा कंपटीशन जिसमें हमें देखने को मिलने वाला है वो है sbi clerk 2021। अब ऐसा क्यों? बहुत सारे नए स्टूडेंट्स हैं जो 2021 के लिए तैयारी शुरू कर दिए हैं, वो इंतज़ार कर रहे हैं। बहुत सारे पुराने स्टूडेंट्स हैं जिनका R R B P O, R R B clerk में सिलेक्शन नहीं हुआ है या रिजर्व लिस्ट में है, वो इंतज़ार कर रहे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका मेंस क्लियर नहीं हुआ था, वो भी इंतज़ार कर रहे हैं। तो आप समझ सकते हो कि कितना ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है sbi clerk, और कहीं ना कहीं इस साल का सबसे बड़ा एग्ज़ाम भी होगा, तो बहुत ही ज़्यादा कंपटीशन और बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा 2021 का एग्ज़ाम। और ये कहना भी गलत नहीं है कि 2021 का जो प्री की कट ऑफ है एसबीआई की, वो लास्ट ईयर कंपेरिजन हाई भी देखने को मिल सकती है। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो नोटिफिकेशन का इंतज़ार कर रहे हैं कि आखिर ये नोटिफिकेशन आएगा कब। जैसा कि आप सबको पता है कि काफ़ी न्यूज़ सुनने में आ रही है और काफ़ी न्यूज़ चल भी रही है कि मई और जून के मंथ में आपका प्री एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाएगा। और कहीं ना कहीं ये 100% पॉसिबिलिटी बनती भी है कि मई और जून में आपका प्री एग्ज़ाम हो जाएगा। अगर मई में होता है तो बिल्कुल मार्च में आपको किसी भी दिन नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। अगर जून में होता है तो अप्रैल के स्टार्टिंग में 100% आपका जो sbi clerk का नोटिफिकेशन है वो आ जाएगा। अब अगर देखा जाए नोटिफिकेशन से प्री एग्ज़ाम तक तो लगभग 35 से 40 दिन आपको मिलेंगे, जिसमें आपको प्री प्लस मेंस दोनों की तैयारी करनी है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स सोच रहे हैं कि नोटिफिकेशन आ जाए उसके बाद तैयारी करेंगे, तो आपको ये समझना है कि अगर नोटिफिकेशन का आप इंतज़ार कर रहे हो तो जितने भी दिन आपको मिलेंगे 35-40 दिन के आसपास, उसमें आपको दोनों की तैयारी करना है। अब आप काफ़ी सारे स्टूडेंट्स सोचेंगे पहले तो हम प्री पर फोकस करेंगे उसके बाद मेंस की तैयारी करेंगे। तो आपको पता है कि अगर आप पहले प्री के पर, प्री पर फोकस करोगे उसके बाद रिजल्ट आ जाएगा। जब मेंस पर फोकस करोगे तो मेंस में आपने देख लिया है कि एसबीआई में कितना टाइम मिलता है। sbi PO देख लीजिए चाहे sbi clerk देख लीजिए, मात्र 10 या 11 दिन मिले थे मेंस के लिए। आईबीपीएस की बात कर लें तो चलो उसमें 15-20 दिन मिल भी जाते हैं, इसमें तो मात्र 10 या 11 दिन मिले थे। जब मेंस एग्ज़ाम होना था और प्री का रिजल्ट नहीं आ रहा था, काफ़ी सारे स्टूडेंट सोच रहे थे कि शायद पोस्टपोन हो जाएगा क्योंकि प्री का रिजल्ट आया नहीं है और मात्र 10 या 11 दिन बचे हैं, और उसी टाइम प्री का रिजल्ट आउट हो गया था। तो आप समझ सकते हो कि मात्र 10 दिन में मेंस की तैयारी नहीं होती। एक स्टूडेंट जो काफ़ी महीनों से मेंस की तैयारी कर रहा है और एक स्टूडेंट जो सिर्फ 10 दिन में मेंस की तैयारी करेगा, तो आप समझ सकते हो कि किसका बेहतर एग्ज़ाम जाएगा। इसलिए आपसे यही कहेंगे कि अभी से आप तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, प्री प्लस मेंस दोनों की तैयारी करनी है, चाहे आप नए स्टूडेंट्स हो चाहे आप पुराने स्टूडेंट्स हो। पुराने स्टूडेंट्स तो बिल्कुल तैयार हैं, बस बहुत इंतज़ार में है कि नोटिफिकेशन आ जाए, हम एग्ज़ाम दें और हमें सिलेक्शन मिल जाए इसमें। तो दोस्तों बिल्कुल 100% आपका बहुत ही जल्द नोटिफिकेशन भी देखने को मिलेगा और एग्ज़ाम भी देखने को मिलेगा।
अब जो स्टूडेंट्स नए हैं या पुराने भी हैं, आपके कोई भी डाउट है, कोई भी आपका क्वेश्चन है, आप कमेंट में पूछिए, हंड्रेड परसेंट उसका रिप्लाई मैं ज़रूर करूँगा। क्योंकि मैं एक चीज़ समझता हूँ कि आपके जो डाउट हैं या कोई भी आपके क्वेश्चन है वो उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना इम्पोर्टेंट वीडियो होता है। अगर डाउट ही क्लियर नहीं हुआ या आपके क्वेश्चन ही क्लियर नहीं हुए तो कोई मतलब नहीं रह जाता है। इसलिए आप, और जैसा कि अभी आरआरबी पीओ का जब स्कोर कार्ड आया था, बहुत सारे स्टूडेंट्स के मेरे पास कमेंट आए थे कि सर मेरे कट ऑफ से इतने ज़्यादा हैं। बहुत सारे स्टूडेंट थोड़े से उदास थे, निराश थे और शायद थोड़ी उम्मीद उन्हें ज़्यादा थी कि ज़्यादा नंबर उनके ज़्यादा हो, कट ऑफ से ज़्यादा होंगे, लेकिन उतने नंबर ज़्यादा नहीं थे। आठ नंबर, दस नंबर, ग्यारह नंबर, किसी के सात नंबर। और बहुत सारे स्टूडेंट्स तो ये भी कह रहे थे सर अब तो उम्मीदें टूट चुकी हैं। लेकिन मैंने तब भी कहा था चाहे आप कट ऑफ से एक नंबर ज़्यादा हो, चाहे आप तीस नंबर ज़्यादा हो, आप फाइनल रेस में बने हुए हो, कुछ भी पॉसिबल है। क्योंकि पहले हमने काफ़ी रिजल्ट देखे हैं जिनका कम कट ऑफ से, कट ऑफ से कम मार्जिन था, फिर भी सिलेक्शन हुआ है। और जब रिजल्ट आया फाइनल का तो ऐसे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स थे जिनका कम मार्जिन था कट ऑफ से, लेकिन सिलेक्शन हुआ है। तो यही कहेंगे कि हर चीज़ पॉसिबल है। आप ये नहीं सोचना कि हम नए स्टूडेंट्स हैं तो हमें अभी कुछ नहीं पता, हमारी तैयारी नहीं है तो हमें सिलेक्शन नहीं मिलेगा। बहुत सारे नए स्टूडेंट्स हैं जो sbi क्लर्क में सिलेक्शन लिए, आरआरबी पीओ में लिए, आरआरबी क्लर्क में लिए। इसलिए आपसे यही कहेंगे, आपको बिल्कुल ये बिल्कुल नहीं सोचना है कि हम नए स्टूडेंट्स हैं। आप सिर्फ तैयारी पे फोकस कीजिए, मेहनत कीजिए, हंड्रेड परसेंट आपको सफलता मिलेगी। बाकी जो भी डाउट हैं, जो भी आपके क्वेश्चन हैं, आप बिल्कुल कमेंट में पूछिए। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।